नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube चैनल Commerce Guru पर। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरिलेशन एनालिसिस के बारे में। सो, आज कम्प्लीटली हम बात करेंगे एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से फॉर्मूलेज है जो आपको कैलकुलेशंस में बहुत हेल्पफुल रहेंगे और कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ है जो आपको एग्जाम्स में पूछ सकती है। तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि जो कोरिलेशन का मतलब होता है दो वेरिएबल्स या फिर दो से ज़्यादा, टू और मोर वेरिएबल्स के बीच में क्या करता है, ये रिलेशंस बताता है। और ये जो रिलेशंस की वैल्यू है उसे हम कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन के थ्रू क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, जो कार्ल पियर्सन ने क्या किया था, डेवलप्ड किया था। इसके अलावा एक और हम कोरिलेशन पढ़ेंगे जिसका नाम है rank correlation. तो कोरिलेशन में हमें कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन के बारे में पढ़ेंगे और एक पढ़ेंगे rank correlation के बारे में। तो सबसे पहले हम शुरुआत कर रहे हैं कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन से। तो इसमें अगर हम इनडायरेक्ट मेथड से फॉर्मूले की बात करें तो हमारा कोरिलेशन का फॉर्मूला है summation D X D Y into N minus in bracket summation D X into summation D Y. अब ये वैल्यूज़ कैसे निकलेंगी हम उसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे, बट पहले पूरा फॉर्मूला कंप्लीट कर लेते हैं। Under root summation D X square into N minus summation D X का होल स्क्वायर, मतलब आपको यहाँ पर डी एक्स की वैल्यू लिखना है एंड then उसका स्क्वायर निकालना है। सिमिलर uh, आपको वाई टर्म्स के लिए भी करना है, under root summation D Y square into N minus summation D Y का होल स्क्वायर। सो ये आपका फॉर्मूला है किस चीज़ के लिए, correlation of coefficient of correlation निकालने के लिए इनडायरेक्ट मेथड में। अगर आपका क्वेश्चन इंडिविजुअल सीरीज़ का है तो आप ये फार्मूला यूज़ करोगे, बट अगर आपके पास फ्रीक्वेंसी आ जाती है मीन्स डिस्क्रीट सीरीज़ या फिर कंटिन्यूअस सीरीज़, तो आप लोग बस सेम फार्मूला रहेगा, बस जहाँ जहाँ आपने डेविएशंस लिया है उन डेविएशंस पर आपको क्या करना है, फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर देना। और यहाँ पर एफ का मतलब टोटल ऑफ द फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड है। चलिए, आप जो आप जितनी आपको फ्रीक्वेंसीज रहेंगे आप फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करके क्या करेंगे, इन आंसर्स को निकालेंगे। तो मैं एक बार आप लोगों को कॉलिनियर फॉर्म में भी समझा दूँ। फॉर एग्जांपल आपके पास ये एक एक्स सीरीज़ का डेटा गिवन है और आपके पास फॉर एग्जांपल वाई सीरीज़ का गिवन है एक डेटा। तो आप क्या करोगे, इस सीरीज़ में से या फिर वाई सीरीज़, आपके पास दो सीरीज़ अवेलेबल रहेंगे बिकॉज हमें मिनिमम टू वेरिएबल तो चाहिए, मैक्सिमम टू से ज़्यादा भी हो सकते हैं, जिसे हम मल्टी कोरिलेशन भी कहते हैं। ओके, तो यहाँ से आप कोई भी एक वैल्यू को अज्यूम कर लोगे कि वो आपका मीन है और एंड देन आप एक्स में से अज्यूम्ड मीन माइनस करोगे तो आपको जो मिलेगा उसे हम कहते हैं डी एक्स, मतलब डेविएशन फ्रॉम अज्यूम्ड मीन। और देन डी एक्स का आप स्क्वायर करोगे तो इसे हम कहेंगे D X square and then इसकी आपको टोटल ले लेना है तो आपका समेशन डी एक्स या फिर समेशन डी एक्स स्क्वायर आ जाता है। सेम इसी तरीके से हम डी वाई के लिए भी क्या करेंगे, सबसे पहले उसका डेविएशन निकाल लेंगे, मतलब ये सीरीज से कोई भी एक वैल्यू को हम अज्यूम कर लेंगे और वाई में से वो अज्यूम्ड मीन को माइनस करेंगे तो हमें डी वाई पता चलेगा एंड इस सेम डी वाई का स्क्वायर कर देंगे तो डी वाई स्क्वायर पता चल जाएगा, राइट गाइस। सो हमें D Y D Y square भी पता चल जाएगा। एंड then इसके बाद आपके पास ये जो डी एक्स की वैल्यू है और ये जो डी वाई की वैल्यू, इन्हें आप आपस में मल्टीप्लाई कर दोगे तो डी एक्स डी वाई आ जाएगा। एंड then आप इन सारी चीज़ों की टोटल लोगे तो आपको summation D Y, summation D Y square, summation D X D Y, तो आपको जो जो फॉर्मूलेस के लिए रिक्वायर्ड चीज़ें हैं वो आपको पता चल जाएगा। एंड एन का मतलब होता है, ये हम अभी डिस्कस कर रहे हैं इंडिविजुअल सीरीज़ का केस, करेक्ट। तो यहाँ पर एन का मतलब होता है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। अब वो पाँच हो सकते हैं, छः हो सकते हैं, आठ हो सकते हैं, दस हो सकते हैं, डिपेंड करता है क्वेश्चन में कैसे आपके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन दिए हुए हैं। सो ये कंप्लीट बात हो गई आपकी किस चीज़ से रिलेटेड, ये कंप्लीट बात हो गई आपके इंडिविजुअल। बट अगर आपको क्वेश्चन डिस्क्रीट सीरीज़ में आ गया तो आप किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे डिस्क्रीट या फिर कंटिन्यूस सीरीज़ में। तो जनरली अगर डिस्क्रीट या कंटिन्यूस सीरीज़ में आपको क्वेश्चन पूछ रहा है तो बहुत हद तक चांस है कि आपको बाइवेरिएटिव टेबल में डेटा दिया जाएगा। आपको जो है, डेटा है वो बाइवेरिएटिव टेबल में दिया जाएगा, मतलब आपके पास एक एक्स सीरीज़ होंगी, एक वाई सीरीज़ होंगी और आपको डेटा, कुछ लोग इसको पिजन बॉक्स भी बोलते हैं। अब पिजन बॉक्स बोलने का बहुत स्पेसिफिक पर्पस तो कुछ है नहीं, टेक्निकल कोई टर्म है नहीं, एक्चुअली इसे बोला जाता है बाइवेरिएटिव टेबल। <clears throat> बट पिजन बॉक्स बोलने का कारण यही होता है कि इसमें बहुत सारे बॉक्सेस बनते हैं और ये सारे कैलकुलेशंस के लिए होते हैं। तो एक रफली आप क्या करते हो, आपके पास एक क्वेश्चन में डेटा दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल आपके पास एक यहाँ पर सपोज टू की फ्रीक्वेंसी है, थ्री है, फोर है, मतलब ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने फॉर एग्जांपल ये इकोनॉमिक्स है और ये अकाउंट्स है, ठीक है, तो किसी ने इकोनॉमिक्स में फिफ्टी मार्क्स स्कोर किए हैं और यहाँ अकाउंट्स में लिखा है ट्वेंटी मार्क्स, तो ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने इकोनॉमिक्स में फिफ्टी बट अकाउंट्स में ट्वेंटी मार्क्स स्कोर किए, तो ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं, टू स्टूडेंट्स हैं। ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अकाउंट में भी फिफ्टी मार्क्स स्कोर किए हैं एंड इकोनॉमिक्स में भी फिफ्टी मार्क्स स्कोर किए, ऐसे तीन स्टूडेंट हैं। ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अकाउंट में नाइन्टी बट इकोनॉमिक्स में फिफ्टी स्कोर की है, ऐसे फोर स्टूडेंट्स हैं। तो इस तरीके से आपकी ये bivariate table, frequency distribution table क्या होती है, बनती है। और इसके हेल्प से हम जो हमें रिक्वायर्ड चीज़ें निकालनी होती है, F D X D Y, summation F D X, summation F D X square, उसके अलावा summation F D Y, summation F D Y square, ये सारी चीज़ें निकलती है। एंड एन का मतलब होता है आपकी टोटल ऑफ फ्रीक्वेंसीज, जो भी आपकी फ्रीक्वेंसीज की टोटल होंगी वो। सो, इस तरीके से आपको डिस्क्रीट और कंटिन्यूस में कैलकुलेशन करना है। अगर आपको इसके काफ़ी डिटेल्ड वीडियो देखना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी हमारी रेगुलर क्लास की, जिसमें हमने काफ़ी डिटेल में पूरा चैप्टर पढ़ा हुआ है। तो अगर आपको डिटेल में चीज़ों को पढ़ना है तो आप हमारी क्लास की प्लेलिस्ट के थ्रू भी जा सकते हैं।
चलिए अब हम बात करते हैं इनडायरेक्ट मेथड के बाद डायरेक्ट मेथड से अगर हमें निकालना है, और जनरली इस तरीके के फॉर्मूलेज आपको शॉर्ट प्रॉब्लम्स में यूज़ करना है। बहुत सारे बच्चे लॉन्ग प्रॉब्लम्स की तो प्रैक्टिस कर लेते हैं बट शॉर्ट प्रॉब्लम्स का चीज़ उन्हें दिमाग में बैठ ही नहीं पाता। सो आपके पास सारे डेटास गिवन होंगे, आपके पास summation D X D Y given होगा, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस गिवन होंगे, standard deviation of X given होगा, standard deviation of Y given होगा। आपको अगर वैल्यूज़ गिवन है तो आपको सिर्फ फॉर्मूलेज में वैल्यूज़ को रखना है एंड are की वैल्यू मीन्स कोरिलेशन की वैल्यू फाइंड आउट कर लेना है। इसी का एक और तरीका है, अगर आपके पास स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं दिया है बट अगर आपके पास समेशन डी एक्स स्क्वायर और समेशन डी वाई स्क्वायर की अगर वैल्यू दी है तो भी आप शॉर्टकट तरीके से क्या निकाल सकते हो, आर निकाल सकते हो। इसी का एक ऑल्टरनेटिव और फॉर्मूला है, summation D X D Y divided by under root summation D X square divided by N summation D Y square divided by N. So आप इस तरीके से भी क्या कर सकते हो, आर की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो। अच्छा, अगर आप लोगों को वेरिएंसेस दिए हुए हैं तो आप वेरिएंसेस के बेसिस पर भी क्या कर सकते हैं, आर की वैल्यूज़ निकाल सकते हैं। Variance of X under root, variance of Y under root, दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दोगे। अच्छा, कोवेरिएंस ऑफ एक्स वाई, ये भी आपको सारी चीज़ क्वेश्चन में दी रहेंगी, divided by variance of X under root variance of Y, तो आपको क्या पता चल जाएगा, आर। अच्छा, अब कई बार ऐसा होता है कि आपको वेरिएंस की वैल्यू दी है तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, because standard deviation के बेसिस पर भी निकलता है। तो आपको कुछ नहीं, सिंपली क्या करना है, अगर आपको वेरिएंस की वैल्यू दी हुई है और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो आपने वेरिएंस को क्या कर लेना, अंडर रूट ले लेना, तो आपका क्या निकल जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू। और अगर आपको स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, वेरिएंस निकालना है तो उसका स्क्वायर कर देना, तो आपको क्या पता चल जाएगा, वेरिएंस की वैल्यू। उसके अलावा अगर आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है एक्स सीरीज़ के लिए या वाई सीरीज़ के लिए, तो आपके पास ये भी एक फार्मूला है। इस फार्मूले से भी आप क्या कर सकते हो, वैल्यूज़ निकाल सकते हो। और इसी फार्मूले को अगर मैं सिंप्लीफाई करके समेशन एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालने जाऊँ तो स्टैंडर्ड डेविएशन एक्स का स्क्वायर इंटू एन, ऐसा ही सेम वाई के लिए भी कर सकते हैं। सो ये कंप्लीटली हम लोगों ने बात की कोरिलेशन से रिलेटेड, मैंने मल्टीपल जो अलग अलग फार्मूलेज हो सकते थे वो सारी चीज़ आपके साथ डिस्कस की है। अब इसी में हम सेकेंड कॉन्सेप्ट की बात करते हैं प्रोबेबल एरर के बारे में। सो प्रोबेबल एरर का जो फार्मूला होता है वो होता है, अच्छा सबसे पहली बात तो प्रोबेबल एरर का फार्मूला डिराइव कैसे हुआ, यहाँ लिखा नहीं है बट मैं आपको एक कंसेप्ट बता दूँ स्टैंडर्ड एरर से। तो स्टैंडर्ड एरर होता है मतलब हर हमारे कोरिलेशन में हमें कुछ ना कुछ गलतियों के चांसेस तो रहती ही है। तो हमारा जो स्टैंडर्ड एरर का फॉर्मूला होता है one minus R square divided by under root N, ये हमारा स्टैंडर्ड एरर है। और स्टैंडर्ड एरर को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ, standard error is multiplied by point six seven four five, इसको मैं बोल सकता हूँ sixty seven point four five percent. तो मेरे स्टैंडर्ड एरर का इतना परसेंट क्या है, मेरा प्रोबेबल एरर है। सो जो प्रोबेबल एरर का फॉर्मूला डिराइव्ड किया गया है ये कहाँ से डिराइव्ड किया गया है, ये डिराइव्ड किया गया है स्टैंडर्ड एरर से। तो आपको एमसीक्यूज़ में बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है इस चीज़ के भी पूछने के। और अगर हमें alternative we can use the same formula when अगर आपको प्रोबेबल एरर की वैल्यू दी है एंड are की वैल्यू दी है तो आपको एन भी फाइंड आउट करने बोल सकता है। मतलब इसमें से आपको ये दो चीज़ें दे दी तो ऑब्वियस है ये फाइंड आउट करने बोल देगा। या हो सकता है आपको एन दे दिया है, पी ई दे दिया है तो आर फाइंड आउट करने बोल दे। तो कोई एक चीज़ आपको मिसिंग कर देगा, बाकी चीज़ दे देंगी तो आपको मैथमेटिकली इक्वेशंस को सॉल्व करके आंसर निकालना है। अच्छा, उसके अलावा ये भी बहुत सारे बच्चे छोड़ देते हैं, आपको लिमिट्स आइडेंटिफाई करना है कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की। बड़ा ही सिंपल तरीका है, आपको हायर और लोवेस्ट लिमिट निकालना है। तो आप क्या करोगे, कोरिलेशन में जो भी आर की वैल्यू आई, अगर उसमें आपने प्रोबेबल एरर को ऐड कर दिया तो आपको हायर वैल्यू लिमिट मिल जाएँगी, और अगर आपने आर में से प्रोबेबल एरर को माइनस कर दिया तो आपको लोअर लिमिट मिल जाएँगी। सो आपको अपर लिमिट और लोअर लिमिट कोरिलेशन के केसेस में भी पता चल जाएगा। उसके अलावा अगर हम बात करें सिग्निफिकेंट की कि आपका आर सिग्निफिकेंट है या नहीं है, ये हमारा थर्ड कंसेप्ट है। तो आपका आर सिग्निफिकेंट है या नहीं है ये किस बात से पता चलेगा, तो आपको एक कैलकुलेशन करना पड़ेगा छोटा सा कि आपको प्रोबेबल एरर को मल्टीप्लाइड करना पड़ेगा सिक्स से, एंड अगर ये प्रोबेबल एरर इंटू सिक्स अगर ये लेस देन है किससे, आर से, मतलब आर बड़ा है and probable error into six time ये छोटा है, तो आपका जो भी रिलेशन है, कोरिलेशन है, उसे हम कहेंगे सिग्निफिकेंट कोरिलेशन है उनके बीच में। When R value is greater than, हमारे आर की अगर वैल्यू बड़ी है, ग्रेटर है किसके मुकाबले, six time of the probable error, मतलब मैं प्रोबेबल एरर को मल्टीप्लाइड बाय क्या कर देता हूँ, सिक्स, ठीक है। अगर इसके कंपैरिजन में मेरा आर बड़ा है तो फिर ऑब्वियस है मेरा जो कोरिलेशन है वो कैसा है, सिग्निफिकेंट है, और अगर लेस देन है तो फिर इनसिग्निफिकेंट है, ठीक। सो ये हमने कोरिलेशन से रिलेटेड प्रोबेबल एरर से, स्टैंडर्ड एरर से, लिमिट और सिग्निफिकेंट, ऐसे हमने ओवरऑल चार कॉन्सेप्ट देखे। सबसे पहला हम लोगों ने बात की किसकी, कोरिलेशन के बारे में। दूसरी हम लोगों ने जो बात की है वो किसकी की है, हम लोगों ने प्रोबेबल एरर, हम लोगों ने उसके साथ साथ स्टैंडर्ड एरर के बारे में भी बात किया, और हम लोगों ने उसके बाद लिमिट्स की बात की है, लिमिट्स के बाद हम लोगों ने सिग्निफिकेंट की बात की है। तो हम लोगों ने टोटल अभी तक ये इतनी चीज़ों का डिस्कशन कर चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी कुछ थ्योरेटिकल प्रॉपर्टीज़ है जो आपको एग्जाम्स में पूछ सकती है। आर का एक शॉर्ट फार्मूला भी होता है, under root B Y X into B Y X. Generally regression में यह फार्मूले का हम बहुत हद तक यूज़ करते हैं। सो, आपको इस तरीके से, जिसे हम क्या भी बोल सकते हैं, geometric mean of the two regression coefficient, तो हमें वहाँ से भी क्या पता चल जाता है, आर की वैल्यू पता चल जाती है। उसके अलावा हमारे पास जो सेकंड प्रॉपर्टी है वो है the correlation coefficient is independent. ये क्या है, independent of the origin and unit of measurement. ये आपको एमसीक्यूज में पूछने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। जो कोरिलेशन की वैल्यू होती है वो माइनस वन से लेकर प्लस वन के बीच में लाइज करती है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो इनमें रिलेशन कैसा होता है, इनमें सिमेट्रिक रिलेशन होता है। एक्स एंड वाई में कैसा रिलेशन होता है, सिमेट्रिक रिलेशन होता है। उसके अलावा अगर हम rank correlation की बात करें तो rank correlation में भी आपको क्या याद रखना है कि जब भी जो rank correlation होता है ये ओनली क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पर मेज़र करता है, ये क्वांटिटेटिव मेजरमेंट्स नहीं कर पाता। यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटेटिव जो एट्रीब्यूट्स है उसके साथ डील कर सकते हैं, जैसे कि जैसे कि क्वालिटेटिव डेटा के साथ हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर डील कर सकते हैं, जैसे कि मॉरालिटी, ब्यूटी, ऑनेस्टी, एक्सेट्रा। और ये जो मेथड है ये हम रैंक्स के बेसिस पर कैलकुलेट करते हैं। रैंक्स ऑफ द जो भी हमारे पास वेरिएबल्स है उनके रैंक के बेसिस पर हम rank correlation निकालते हैं। इस मेथड के अंदर जो डेटा है, this method is applied when the data are irregular और when extreme items are either erratic और द इनएक्यूरेट, मतलब कहीं ना कहीं एरर है उसमें, कुछ इनएक्यूरेट है, तो हम रैंक के हिसाब से क्या कर सकते हैं, rank correlation find out कर सकते हैं। जनरली ये जो rank correlation है it is applicable to the individual series only, ये सिर्फ इंडिविजुअल सीरीज पर अप्लाई होता है, इसलिए आप लोगों ने आज तक rank correlation के प्रॉब्लम सिर्फ इंडिविजुअल सीरीज में सॉल्व किया है। उसके अलावा अगर हम बात करें the original value are not taken, क्योंकि हम ओरिजिनल वैल्यू लेते ही नहीं, हम क्या करते हैं रैंक दे देते हैं, फिर रैंक से डिफरेंस लेते हैं और फिर डिफरेंस से हम फार्मूला बनाते हैं। सो हम आगे फार्मूले की भी बात करेंगे। तो यहाँ पर ओरिजिनल वैल्यू से कोई लेना देना नहीं है। और उसके बाद हमारे पास जो है, जो बड़ा रैंक होगा उसे हम पहला रैंक देंगे, जो उससे छोटा होगा उसको सेकंड देंगे एंड सो ऑन, ऐसे हम रैंक देते हुए चलेंगे। कुछ लोग रिवर्स सीक्वेंस में भी रैंक दे, रैंक दे सकते हैं, लाइक सबसे स्मॉलेस्ट को फर्स्ट रैंक, तो हम लोग चाहे तो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में रैंक्स दे सकते हैं। फॉर्मूलेस की अगर मैं बात करूँ तो हमारा rank correlation को हम कैपिटल आर से डिनोट करते हैं और इसके लिए फॉर्मूला होता है one minus six summation D square divided by N cube minus N, और इसी को मैं सिंप्लीफाई करके इस वे में भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। ओके, सो यहाँ पर डी का मतलब किस चीज़ से, डिफरेंस किसके बीच का, रैंक के बीच का, और उसका फिर स्क्वायर कर देंगे तो डी स्क्वायर पता चल जाएगा। अब एक इसमें और कॉन्सेप्ट होता है टाइड rank correlation का। टाइड rank correlation हम कब यूज़ करेंगे, when our rank is repeated. जब भी रैंक रिपीट होता है तब हम टाइड rank correlation का इस्तेमाल करते हैं। और फार्मूला अगर आप देखोगे तो ये फार्मूला अप्रॉक्सीमेटली इतना फार्मूला आपका रैंक का ही है, बस इसमें एक फैक्टर आपको दिख रहा होगा one divided by twelve M cube minus M, बस ये एक फैक्टर है जो ऐड हो जाता है। अच्छा, इसमें भी एम की वैल्यू में हम क्या लेते हैं, आइटम्स रिपीटेटिव कितने बार हुआ है। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अगर हम बोलते हैं कि कोई थ्री मतलब टाइम्स रिपीट हुआ है तो हम एम की वैल्यू कितनी ले लेंगे, थ्री। अगर कोई टू टाइम्स रिपीट हुआ है तो हम एम की वैल्यू कितनी ले लेंगे, टू। एंड कितने बार फैक्टर को लेना है, जितने बार वो चीज़ें रिपीट हो रही है, जितने बार बोलने का मतलब जैसे कोई यूनिक नंबर है बारह बारह बारह, ये अगर तीन बार आया मतलब एक वैल्यू तीन बार रिपीट हो रही है, मतलब मेरे को एक बार फैक्टर ऐड करना है बट एम की वैल्यू थ्री लेना है। बट सपोज फिफ्टीन भी रिपीट हो रहा है टू टाइम्स, तो अब ऐसे फैक्टर मुझे दो बार ऐड करने हैं, एक बार पंद्रह के लिए, एक बार बारह के लिए, और एक बार मैं एम की वैल्यू थ्री लूँगा और एक बार मैं एम की वैल्यू टू लूँगा। तो इस तरीके से मुझे टाइट rank correlation भी क्या करना है, कैलकुलेट करना है। सो ये सा, सारा rank correlation, Coefficient of correlation, probable error, standard error, limits और सिग्निफिकेंट ऑफ correlation के बारे में। सो होप आप लोगों को इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ तक, ताकि उन तक इस तरीके की नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो पहुंचते रहे। सो धन्यवाद दोस्तों।